शबाज श्रीफ साबने स्टेटमेंट दी है इस हवाले से पहरे नमबर पे तो यह बताएं कि इंडिया वाले आप इससे में को सिरियूस लेंगे यार वो ने पकिस्तान को स्टियूस ले नहीं चोड़ दी है उनकी नजर में हमारी कुछ रही नहीं गई कोई एसक्ट रही नह हमारी जो नेशन है नोट एजुकेटिट एम सुरी तुसे मैं अपनी कौम के बारे मैं से बहुत हमारी कौम अभी बहुत पीछे है वह बाद किया वह भी आलमी ताक्तों को या अपनी पब्ली को कुछ करने के लिए नहीं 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 सर इसमें तो पूरी सियासत होती है आप को बात का रहे हैं वह जो जिन से पैसे लेने उनको कुछ का रहे हैं कि नहीं हम तो इंडिया के बड़े ताबेदार है कि अगर लैट्स पोस्ट दूसरा किश्मीर का हिसा भी हमारे साथ आता है तो हम उन्हें फोड कर पाएंगे उन्हें हम जो इस तरीके से मैनेज कर पाए उफे ही बात है अच्छा में पहले जूब जो फररौंइट कर रहे हैं कश्मीरी से तो मैं तो इंडिया का पास कोई कोई आगजेंट के तो नहीं है बात Vedic कोई और चीज भी सेल कर दिया करें तो आप क्या अंसर करेंगे कि अब फाइव यह विर्ज वोग है अभी आप इन लोगों से आप इसे क्या उमीद लगाएंगे वह वही बात आ पकड़ा ना उनका तो वो कहते हैं जो अपना 93,000 फोजी थे फिर वो उनकी एक्जैम्पल देते हैं वो तो हम हर साल दस पाइलट भी पकड़ने तो उनके बराबर नहीं पहुंच सकते या देखो ना वो कारगर आप सही कहा है कारगर का क्या हुआ था देखो चारक पकर ली थ इतने बड़े-बड़े हैं यह स्यासतदान मुदी जी हम उनके तो कुछ भी नहीं है जो उनका माइंड थेओरी है जो उनके पास सोचीजा है उच इस तो थोड़ा बहुत होता है ना कि यह वहां के लोगों में एजुकेशन कम है या ज्यादा है नो नो यह यूर रोंग व है वहां पर एक्शली आई लिव इन दुबाई सिंस लाइक एट यर्स तिन आर्ट सालों में मैंने बहुत कुछ सीका है मैंने बहुत कुछ मैंने महां पर देखा है जो के हमारे कौम में अभी वह चीज़ें नहीं बहुत पीछे हम लोग अभी और हमें चीजों के लिए बह रिठी सान और रिखिस खान के वाई डीर्ट साथ उन्होंने स्टाइट svांशी शाफ उननोंने के लिए स्टेटमेंट बहुत सुपक्र अथ है रेलेशन वेयिए इपरना रिए सब्स्क्राइब क्या आपको लगता है कि ये is Itamint का रिफाइट होगा किर सिसेमेंट और से र पहले शबाज शरीफ साब को चाहिए कि आप अपने कंट्री में देखे हमारे कंट्री में क्या हो रहा है हमारी कौम कहां जा रही है हमारी मेरी कौम को क्या चाहिए हमारे पाकिसानी को क्या चाहिए महिंगाई यहां पर इतनी जाद है पहले शबाश श्रीफ साब पहले अपने मुलक को देखें अपनी कौम को देखें उनका सोचें बाद में ज़ो आप इस दूसरे चीज़े करें नहीं देखेंगे अगर देखा जाए शबाश श्रीफ साब ने जो स्टेटमेंट दिया कि उनके साथ हर इशूस पर बात करने के लेकिन इंडिया वालों का यह स्टांस रहता है कि क्रास वार्डर टेररिजम के ओपर कंट्रोल किया जाए और दूसरे नंबर पे जो अगर आपने हमारे साथ रिलेशन बेस्टर करने हैं तो कश्मीर के हवाले से इधर साथ आजएं कश्मीर के हवाले से जोंसेना आप अपना स्टांस को थोड़ा सा देखें किया आपको लगता है कि क्रास बार्डर टेररिजम के ओपर हमें काम करने की जरुवत है कोई ऐसे इस यहां पर हैं अभी कुछ दिन पहले दो दिन पहले और इस रीके से नीदेखें टेरिस्ट के बारे में मैं यह से कुछ नहीं कहूंगा कि हमारा दीन में नहीं नहीं से था कि दूसरों को मारें ऐसा दीन कोई भी नहीं है अश्यलिया कि अपने कश्मीर के हवाले कश्मीर पास थी अना चाहिए आपके पाकिस्टान लोट इन्डिया लेकिं जो बाते करना करना चाह रहे हैं क्योंकि दूसरे कॉंपनी कांटरी को भी है करको हमारे मुल्क में क्या होगा करने के तो यह सोचेंगे बात कर नी कि से कल को क्या होगा और आप ने क्या होगा कश्मीर पाकिस्तान की पाकिस्तानी की यहाईश है यही सोच है लेकिन हमारे पास ही आएगा इंशाला थोड़ा सा अगर लाजिकल बात करें इससे हम जो पाकिस्तान की कंडिशन है जो कश्मीर का हिस्सा हमारे पास है हम उसको कितना कुछ ड्वैलपमेंट की तरफ लेके जा रहे हैं कितनी कि नहीं पुरुआ कि जो हमारी अच्छा आपको क्या लगता है कि जिसे प्यार हो जहां पे वह सुक्राइब उसे रोटी अच्छी मिल रहा हूं तो इसको वहीं पर रहने दे खुदा रहा वहीं पर छोड़ दे लड़ाई जगड़े यह नहीं होना चाहिए पिर फिर ठीक ह जब देखते हैं इंडियन को पाकिसानिस को क्या वहां पर भी लड़ते रहते हैं आपस में या वहां पर मिलके रहते हैं आप तो बहुत अच्छे जान देखें जासा कि मैं पिछले आठ साल से दुबई में हूं मैं कल ही मैं लैंड किया है इस लिए सब्सक्राइब अब हो क्यों इस तरीचे से सोच रखते हैं आप गरंटी से कह सकता हूं और अप इदर अपने दोर पर सर्वेय कर सकते हैं किकि आप किसी से भी पुछेंगे वहीं के जहां कि आप कहते हैं वहां पर जा करते हैं एंग यहां कि पूलव थेखों प्रूंचे एंट लुग इं कि हाथ तक है और यह अगर वाकि में इनके ओपर इंप्लिमेंट हो जो 75 साल से हमारा इशु चलता आ रहा है जो हम आपस में इसके पर वर्क किया जाए बैट के टेबल टॉक के तुरू इन इशुस को हल किया जाए तो शायद जैसे दुबई में जैसे योरप में या किसी भी क अब्सक्तानी ब्रोधर्स में पक्सिट इनेशन जो मैं फिल करता हूं तुसी बैसे लंगे बाबाजी आज़ाजी अनिवेस मैं यह मैं च्वाटा साइ मैं सेजाए आई टो यह विल प्लेट इस विलोग और नोट आ इन अप्लोट करेंगे बिग्ट इस विलोग और यह अर लेकिन हमारी जो को मैंना अभी हम लोग बहुत पीछे हैं इंक्रुडिट माइसल्फ हम लोग अभी बहुत पीछे हैं के हवाले से दुनिया जितनी की तरफ जा चुकिया और हम आज भी रोटी कप्ड़ा मकान में बिजली और इन चीज़ों में फसे हैं कौन इसका रिस्प गरों में बड़े बड़े वो जनयाटर्र हैं बड़ी बड़ी गाडीयां रख़ेंगें कि अब इस लोगंद फूर से तकलिया का टो गड़ी हाए उनको से आपने ही है कि त्रोटी में नार्मल वे में महंगाई कम करें ताकि गरीब इंसान दो टाइम की रोटी कहा सके बिजली का बिल कम करो यार खुदारा लोग तड़ रहे हैं रो रहे हैं आपने मरना भी है कबर में आपने जवाब भी देना मेरी याद रखना अच्छा लगा बाद कर गे और इनकी जो नहीं अपनी उपीनियन है उनकी उपीनियन के हम रिस्पेक्ट करते हैं असलाम अलेकुम आपका नाम मुहम्मद इम्लान क्या करते हैं आप से पहले बी एक या दो बर बात जी बिल्कुल हो चुकिए अच्छा आज इस टापिक पे हम वीडियो रिकार्ट कर रहे हैं वह यह पाकिस् के साथ रिलेशन बेस्टर करने के लिए रेडी हैं हम चाहते हैं कि तमाम इशू के ओपर बात की जाए इंडिया के साथ चाहे वह कोई भी इशू क्या समझते हैं आपके अब कोई फाइदा हो सकता है अगर हम इदर से कोई अपना इस तरी के से अपना मैसीज कर रहे हैं मैस अगर आपको बोलूगा कैसा आप डेली जौनस वह करते हैं और खाने की चीज़ कर दिया करें कभी आप कोई और चीज़ कर दिया करें तो आप क्या अनसर करेंगे उसका सरुड़र डेफिनेट वांगा टॉपिक ले लिए पाकिस्टान के बड़े टॉपिक हैं उस से बात क पाकिस्तान में चीज अच्छी हो रही है तो मैं उसके ओपर नेक्स्ट वीडियो इसके ऊपर बना लूँगा मुझे बताएं चले नेक्स्ट आप जब आएंगे तब मैं शहला बताऊंगा पिर अगर हुआ आपके पास टापिक को हम जरूर करेंगे तो फिर यही चीज है हमारा बात करने का मकसद यही होता है कि अगर नेबर में चीज़ने की तरफ जा रही है तो हमें भी सीखने की जरूरत है और बात पाकिस्तान में ही की जाती है पाकिस्तान में रहके पाकिस्तान का शहरी पाकिस् लेंगे तो क्या कहेंगे जो इस हवाले से पहने नंबर पे बताएं कि इंडिया वाले भी स्टेटमेंट को सिरियस लेंगे वो यह वो ने पाकिस्तान को सिरियस लेना ही चोड़ दी है उनकी माचरमें हमारी कुछ रही नहीं गयी कुछ रही नहीं गयी वैल्यू नहीं आह thank you लो किस वह खुडना चाहे चाहते रहते हैं भिखारीं की तरह picking before we fix in the showscale फmostा रहता रहुं चाहते हैं में घ्रखते कर से तो सही करते हैं चाहएं कर लो हैं हं को स्रूर woods होगी तो वो खुद आपसे बात करेंगे अगर को प्रश्शन होगी तो बात करेंगे हमें बार बार करने की क्या जब्रूद है कभी उन्हों हाथ बढ़ाया है हमारे साथ नहीं ने हाथ बहुत तफा बढ़ाया है एवन उनके जो से मुझूदा प्राइम निस्टर आँ वो ओपनली कह चुके हैं कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ मिल के जंग की जाए लेकिन गुर्बत के खिलाफ दैश्ट-गर्दी के खिलाफ वाजबाई कि आ चुके हैं यहां पे कहने को बहुत सारी बाते हैं वो कर जाते हैं वो अ कैसे पैसे लेने उनको खुश का रहे हैं रहे हैं कजी नहीं हम तो इंडिया के बड़े थाबादार को आपको पता हैं कि पता भी है वह वह उसमें आ चुका अनके इस मेंबर्सों हुन की बात करते हैं काрист की चुक्त आपको लगता है कि इन दो पहले नमबर पे तो क्रास्प बार्डर टेररिजम को हम मानती ही नहीं हमारे गोर्मिन लेवल पे लोग कहते हैं ने जी हमारी तरफ से तो हो इनी रहा तो इंडिया वालों का तो पहला इशू यह है कि आप इसके ओपर अगर काम करोगे इससे कंट् पाकिस्तान में होएं ठीक है आपने बोला कई मुसल्मान इंडिया में मरें हैं ठीक है मुझे यह बताएं जब 1947 में इंडिया में मुसल्मानों की अबादी क्या थी कितने परसंट थी आज कितने परसंट है मैं आपको बात में बता दूंगा राफ आइडिया और पाकिस्ता यहाँ के मुसलमान जो ओदर जादा फिर उतने आपने बोला मरके मार दिये गे तो मुसलमान देखें दंगे की मैं बात की है दैशगरदी की बात हो रही कि खी कि है और किसना से मुसलमानों को मारा कियोंके वो विडियो ऐसी है कि वो उम पब्लिक होती नहीं लोग और कि तौक पर आप में लगा ना तो वो पुरूंट ब्लॉग कर देंगे क्योंके वो किया वह कि पाकिसान के इंडिया के छलाफ कोई वीडियो से कर दूँगा आपको फिर मेरे प्ड़ी हुई है मैं दिखा दूगा आपको मैंने दिखाना चाहता है क्योंकि वह दिल ख्राब होगा जिसना से नहीं है बहुत हम उसी टॉपिक पर आए जाते हैं दैशत गर्दी कर बात वो तो बंदा कुछ कुछ से मांग रहा है कि मैं रहा का एजंट हूँ तो फिर वो क्या उसे उसे नहीं प्रूफ होता कि यह बंदा यह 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 लेवल पे अभी तक हम सजा क्यों नहीं दलवा पाए आप यह मुझे पता हैं ठीक कोट आफ जैसिस में भी तक क्य हमने लिए हैं मगर किसी को सब्सक्राइब पहले ही अब वह देख लें जब अमेरिका का एक बंदा था यहां पर बंदे मारके और रातो रात चला यह यहां जी कैसे चला गया था हो सकता था असे देखें वही बात हैं हम कमजोर हैं और दूसरे नबर क्यों क्यों हैं हमारे जो अधारे हैं ना во牛 उनकी सारे माँबापबारब भाईबार बैन सारे तो बाहिर बैटे नहий जायनके पाहीर हैं तो वह किस किसना श्काब लेंगे उनको बुना यार मेरी फुल सारी पैसे ज्टो बर ने थाँ राइन्टी हम्तु कर लेंगें weak काथ थो अगर धिया अगर रात करें तो इन की पार्टी भी वैन पा दिखें Leフ ₹ उसके पास जणों नेए जो जिन्होंने सजाद दल्वानी हैं जिन्हूनना मामननीड आमैरीका वह सब्सक्द थाय। है इंडिया पाकिस्टान दोनों में साथ की बाद चुरएं हमें धूदेखें न हर बन्हें आरान और आ को यह सारे एकठे हो गया ना चींड इताद बन के ना अब चेहना ने उनको समझाया कि भी आपस में ना लड़ो अमेरिका क्या कर रहा था क्या बेच रहा था वाँ हमें ये चीजें समझ नहीं आ रही हम क्यों लाड़े हैं देखें आज पबलिक में बात करने का मफस्द पबलिक जिसको समझ आती है ना उसको तेदार में रहने ने देते जिसको समझ आ रही थी ना उसने कहा था कि किसी के परसनल मैटर में बोलना ही नहीं है हमारे चीफ आर्मी स्टाप जा के बोलना शुरू कर देते हैं वो वजीर आजम से पहले है ठीक है नहीं वजीर आजम तो हैट होता है पर यही बात आपको समझाना चाहरा हूँ कि यहाँ पर जो सिस्टम है जब तक हमारा सिस्टम बहतर नहीं होगा क्दानून की बलादस्ती नहीं होगी हम किसी के साथ बात करने के लायिक नहीं पहले अपने अपको मद्बूuत तो करें उसके काबल तो बनाएं यहां ऐस्के कामिया थे वेखना में यह साथ बात करना चाह तो नहीं इसे बात करूंगा तुमें एक तिरम कोरी नहीं है फलाना हेञसानन रोप बात कि रह ऑथ रहे हो Sheriff छो घो और भी दो वह तो यह कहते हैं कि प्लोचिस्ता 1 भी दो वो तो यह जो और पंजाब कहते हैं जि खास तोर पर जो नियूज होती है पाकिसान से नियूज इंडिया के हवाले से होती है हम उसके बात करते हैं इंडिया से लोग हमें बहुत ज्यादा देखते हैं जब आपको भी वहां पर देख रहे होंगे जो आपने बातें की हैं किया आपकी बातों पर वह सेंगे आपकी ब आप माशाळला से सम्मेदारे znaczy रहे हमारे जो हुकमरान एना जो हमारे सियासदान यह जो हमारे द्यारे rivals आपना खाब देखते हुअ हवाल का खाब नी देखते हैं किया हवाल का हुझा कि पूरा होगा वहां पे व्लीज मिलने चाहिए ये अपने खावाफ पहले देखतेने हमारे बच्चे के पास बहांपर फ्राडी गारी होने चाहिए अचया पा रहा हो अच नहीं आते क्योंकि पाकिजान खुद अपने खानी की पड़ी है उनको पता है यहां पे ना आप कनून की बाला दस्ती है ठीक होगे ना कुछ हो ना आया था वो भी चला गया रहे एक बात बड़ी है कि जब पहले आप से बात की अभी पांच मिंट पहले आप यह कह रहे थे क हमोंके तो कुछ भी नहीं है जो उनका माइंड थियोरी है जो उनके पास सोसी है कुछ इसरां से वो सोचते हैं उसरां से हम तो नहीं नहीं सोचते है कि एक्जेमपल है कोई भी चाहे इंडिया के प्राइम निस्टर हो चाहे पाकिसान के प्राइम निस्टर हो या दुनिया किसी भी कंट्री के अगर वो देशतगर्दी वाली अपना माइंड सेट रखते हैं तो दुनिया की पांची बड़ी कानमी भी बांची बांची ड्वेलफमेंट की तरफ भी चले है उसकी रीजन है कि हमें इसी लाल बती के आलमी दारों के अंदर यही लाल बती लगए रही है कि पाकिसान कभी उपर नहीं है तो हाई दाशतगर्द और काफी हद तक इमरान साब ने आगी यह खतम कर दिया था अभी फिर वही हरकते नोश्री जो कल पर 100 हमला हुआ हुआ है बजोड में आपको पता है कि 50-60 के क्रीब लोगों की जाने गई हैं 200 के क्रीब लोग जखमी हुआ है क्यों है कि यह किस ने करवाया आपके हैल मेरे बात सुनें इमरान खान की कुमत थी मैं वह कहता हूं वह नहीं ठीक था वो कुछ भी था जो लोग लेके हैं उसकी कुमत में को ब्रॉंब लास्ट हुआ है तो उनकी हकोमत में भी हुए इस लेवल का निवा कोई द्र अनरजी एकी साइड पर यह मतलब किसी एको गराने या किसी एको उठाने में लग जेंगे तो इनी चक्रों में पाकिस्तानी नीचे गिर जा रहा है और जो कर देख लें तो दिन बादिन नीचे जाती जा रही है दुनिया के आखरी चार कंट्री में हमारे पासपोर्ट की वैल्यू आती है सर अब क्या कर सकते हैं हमारे हुकमरानों का मैं आपको बताओं बड़ी आज चाहिन के साथ बात करने का मज़ा इसलिए आ रहा है कि यह पहले यह कुछ और स्टेट्मेंट मलब दे रहे थे कि उनकी तरफ से हमेशा ऐसा किया गया और जब फिर ड्वैलमें चेंज हो चुकी अधक चेंज हो चुकी और जिन लोगों ने आके चेंज की थी ना वह असल में इतदार में नहीं है अगर वह दार में होते तो काफी अधक धुर्वाप्समेंट हो रही थी फौन कॉंपनी आ रही थी सारह कुछ और था होंड़ा यहां पर वन की बात करें उन्हें सुजूकी की बात करें उन्हें प्रेफरेंस लेते हैं यह साथ हमारे जो उनसा महींद्र है इन्हें क्यों ही प्रेफरेंस लेते हैं मलब स्वाल थोड़ा जीब लगए आपको सर देखे ना जो दमाख में डाल दी है यह जो दमाख में शुरू से डाल दी तो वह हमेशा दुश्मन ही रेगा उनकी वाम के दमाग में भी डाल दी है और हमारी वाम के दमाग में डाल दी है तो वो तो अपना, ये सोछ्ट में के बेठे कि पाकिसान दश्मन पाहिसान, वो तो development की तरह रहे है हमने तो फिर इसका मलब एक इसोच अपने में रखी यह ना अब जंगे चो आति है आप जंगे इस तरह नहीं होती यह कि मदूखों savez और तोपों के साथ नहीं हौका बेतर करें इस्लामिक कंट्रीज ने भी ये बोला है पहले ये स्टेटमेंट दे चुके हैं सौधिया यूई के बहु इंडिया के साथ रिलेशन बेतर करो बिलकुल यार अब जाहरी सी बात हम वैसे ही कमजोर हो चुके हैं माशी आलत भी कमजोर है पैसे भी नहीं है पट्रोल की भी कीमते बढ़री है लेकिन सोच फिर नीं बदल यहां हम यही कहें के मुसंल्मानों को वहां मारा जा रहा है देखो मारा नहीं मारा गया नई मैं देखें हर जगह पे िशियु था हूँ है आप मेरी बेस दो को कि आए हूँ वहां पर भी प्रोटेस्ट ये चल रहे हैं वहां पर इस ये चल रहे हैं फोर्स कंवर्डियन चल रहा है जबर्दसी मख़ब चेंज करवाने का इसके लावा उनके जो मख़भी मकामात हैं उनको लेके चल रहे हैं यह गलत है तो फिर थोड़ा सा नालिज आप कराची की बात करें सिंद की बात करें पाकिसान नहीं है मैं इदर पंजाब में खड़ा हूँ थीक है मैं देख रहे हैं अब मीडिया को हमने कितना को कंट्रोल कर लिया वह पहले यह चीज़े आती थी हम मुदर तो हमारा जाना नहीं बंदकारों बार इदर बच्चे इदर है पहले कराची की न्यूज आती थी अब तो न्यूज भी नहीं आती यही सोचने वाली बात है सोचने वाली बात है के पंजाब में रहके हमें सिंद की न्यूज नहीं आती कराची की न्यूज नहीं आती लेकि इंडिया की न्यूज आ जा जाती है कि वह इंडिया मे जो ये ये आप